जय श्री राम प्यारे भक्तों प्यारे भक्तों, भगवान का मिलन तब तक नहीं हो सकता जब तक हम अपना काम भगवान के बिना चलाते हैं। क्यों प्यारे भक्तों, क्यों नहीं हो सकता? देखो, भगवान के मिलने में इसलिए देरी होती है कि साधक यानी कि भक्त उस विलंब को सह रहा है। जिस क्षण उसके लिए भगवान का वियोग असहाय हो जाएगा, प्रभु बिना उसके प्राण निकलने लगेंगे, उसी क्षण भगवान का मिलन होगा। जब तक भगवान के बिना साधक का काम चल रहा है, भक्त का काम चल रहा है, तब तक भगवान भी देखते हैं कि इसका मेरे बिना काम तो चल ही रहा है, फिर मुझे ही इतनी क्या जल्दी है। तो प्यारे भक्तों, प्रभु के प्रेम में इस प्रकार डूब जाओ, इस प्रकार ऐसा हो जाओ कि आपका काम उसके बिना एक पल भी ना चले। जब वो सिचुएशन आ जाएगी तो तत्क्षण वो दर्शन देंगे। उदाहरण के लिए आप समझो प्यारे भक्तों, जितने भी भक्त हुए हैं आज तक, जैसे बोलते हैं कि भगवान भक्त की परीक्षा लेते हैं, लेकिन जब उसे लगता है कि अब भक्त तेरे बिना नहीं रह सकता, यानी कि अब उसके प्राण निकल जाएंगे, तो उसी समय वो प्रकट हो जाते हैं, चाहे वो किसी भी रूप में प्रकट हों। यानी कि जब लगता है, जैसे भक्त प्रहलाद के साथ जो जो हुआ, तो लास्ट मोमेंट में आकर भगवान ने उसकी हर सिचुएशन से रक्षा की। वो इसीलिए की तब भगवान को लगा कि अब वो समय आ गया, मेरे बिना इसका काम चल नहीं सकता, तो भगवान आए। तो आप भी भगवान को इस कदर मजबूर कर दो कि उसे आना ही पड़े। अगर काम चलाते रहोगे तो काम चलते रहेगा। जिस प्रकार आप समझो, बच्चा रोता है, माँ बच्चे को दूध जब तक नहीं पिलाती जब तक उसे लगता खेल रहा है। थोड़ा बहुत अगर रोया, माँ ने एक आध खिलौना दे दिया तो खिलौने लेके चुप हो गया। फिर माँ सोचती है कि अभी तो खेल रहा है, तू अपने सारा काम कर ले। फिर वो थोड़ी सी देर में फिर थोड़ा सा रोया, फिर माँ ने उसको और प्रलोभन दे दिया, वो फिर चुप हो गया। तो माँ उसे जब तक उठा के दूध नहीं पिलाएगी, जब तक माँ को ये नहीं लगेगा कि ये अब तेरे बगैर नहीं रह सकता। तो जो बच्चा माँ के लिए रोएगा, जिद करेगा, वो तो ना तो खिलौने से चुप होएगा ना और किसी प्रलोभन से चुप होएगा। तो उसको तो माँ तुरंत उठाएगी, छाती से लगाएगी, सारे घर के काम छोड़ के चाहे कुछ भी हो जाए, उसके लिए तो खाना पीना सोना सब छोड़ देगी। लेकिन जो बच्चा प्रलोभनों में फंस जाता है, खिलौने लेके चुप हो जाता है, कुछ सामान लेके चुप हो जाता है, उसको तो माँ भी इग्नोर कर देती है और सोचती है ये तो अभी काम धंधे लगा हुआ है, तू अपना सारा काम कर ले, एक काम करेगी, दो करेगी, तीन। अगर बच्चा ना रोए तो सारे दिन भी नहीं उठाती कई बार तो माँ। ऐसे ही भक्त और भगवान का भी होता है। अगर भगवान ने कुछ प्रलोभन दे दिए, जैसे तुम उनमें उलझ के रह गए तो भगवान ना तो दर्शन देंगे ना तुम्हें छाती से लगाएंगे। लेकिन अगर तुम उसी के लिए रात दिन रोते रहे रोते रहे, उसको पुकारते रहे पुकारते रहे, यानी कि उसका वियोग तुमसे सहा नहीं जाए, जिस प्रकार पानी से मछली निकालते ही तड़पने लग जाती है, तुम भी इसी प्रकार उसके वियोग में तड़पोगे ना प्यारे भक्तों, तो वो उसी पल निसंदेह प्रकट हो जाएंगे। ये अगर आपको कोई शक है, संदेह है, तो आप इतना तड़प के देख लीजिए, उनको इस तरह से पुकार के देख लीजिए, वो उसी पल प्रकट होंगे। ऐसा हो नहीं सकता कि वो ना आए। कई मनुष्य बोलते हैं सब कुछ करके हार चुके हैं, भगवान आते नहीं, भगवान सुनते नहीं। तो भाई दुनिया में अगर भगवान भी नहीं सुनते ना तो कोई सुनने वाला है भी नहीं। एक केवल और केवल भगवान ही है जो सबसे जल्द सुनते हैं, परंतु सुनाने वाला चाहिए। तो प्यारे भक्तों, आप भगवान को पुकारो, उसके वियोग में तड़पो, तो वो तुरंत तुरंत दर्शन देंगे। ये हमारा पूर्ण विश्वास है। और हमारा दूसरा चैनल है ज्ञान दूत, उसकी वीडियोस देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम प्यारे भक्तों।